Hello friends, welcome back in my channel real one Madhu vlogger. तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे नौ ऐसी बुरी आदतें जो आपकी किडनी के लिए हानिकारक हैं, किडनी को ख़राब करती हैं। तो हम लोग वीडियो में बात करने वाले हैं ऐसी नौ बुरी आदतें जिससे आपकी किडनी ख़राब हो सकती है। तो आप उस बैड हैबिट को समझने की कोशिश कीजिएगा और इनमें से कोई भी बैड हैबिट आपको है तो आप समय रहते उसे सुधारने की कोशिश कीजिएगा। तो आइए जानते हैं कौन सी हैं वो बैड हैबिट। उसमें सबसे पहला है excess coffee, excess black coffee जो आप पीते हैं। दिन में बहुत बार अगर जो लोग ब्लैक कॉफ़ी पीते हैं तो उससे उनको नुकसान हो सकता है, क्योंकि वो जो ब्लैक कॉफ़ी होती है वो आपकी धड़कन को तेज़ करती है, आपके ब्लड प्रेशर को बढ़ाती है, जिससे आपको अच्छा फील होता है, आपके माइंड को ऐसा लगता है कि रिलैक्स मिला मुझे, लेकिन वो रिलैक्स ज़्यादा दिन तक नहीं रहता है, वो धीरे धीरे आपकी किडनी को ख़राब करता है। अगर आप दिन में एक दो बार ऐसी कॉफ़ी लेते हैं तो नो प्रॉब्लम, वो आप ले सकते हैं, लेकिन जो बहुत ज़्यादा पीते हैं तो वो आपके लिए हानिकारक होती है। वो शरीर में कैफ़ीन की मात्रा को बढ़ा देती है, जिससे किडनी पर भी बुरा असर पड़ता है। तो आइए जानते हैं अब हमारा दूसरा जो पॉइंट है वो है तम्बाकू। जो आप तम्बाकू लेते हैं वो भी आपकी किडनी के लिए बहुत हानिकारक है। तम्बाकू आप कैसे खाते हैं, या तो दो तरह से, या तो आप स्मोकिंग के रूप में वो तम्बाकू लेते हैं या फिर उसे ऐसे ही डायरेक्ट खाते हैं। तो तम्बाकू खाने से आपको कुछ देर का रिलैक्सेशन फील होता है, कुछ देर आपको अच्छा लगता है। तो तम्बाकू खाने से भी आपका ब्लड प्रेशर बढ़ता है और जब ब्लड प्रेशर बढ़ता है तो उसका प्रभाव किडनी पर भी पड़ता है, क्योंकि किडनी को भी ज़्यादा मात्रा में आपका ब्लड प्यूरीफाई करना होता है तो उस पर बहुत दबाव पड़ता है। और किडनी को, किडनी के जो ब्लड प्यूरीफाई करने के लिए जो किडनी में नसें होती हैं वो बहुत ही महीन होती हैं, वो ज़्यादा दबाव बर्दाश्त नहीं कर पाती हैं। तो इससे क्या होता है, वो अपना काम कम करना शुरू कर देती हैं। वो नसें फटती तो नहीं है, लेकिन वो अपना काम कम करना शुरू कर देती हैं और इससे किडनी फेल्योर की समस्या भी आपको हो सकती है। तो इससे बेटर है कि आप अपने तम्बाकू के सेवन को बंद कर दें। तम्बाकू किसी भी तरह से अच्छी नहीं है आपके लिए। और इसके अलावा तीसरा पॉइंट है दोस्तों, वो है रेड मीट। अगर आप बहुत ज़्यादा लाल मांस खा रहे हैं अपने खाने में तो इसे भी आपको बंद करना होगा, क्योंकि इसे गलाने में टाइम लगता है। इस ये लीवर में बहुत देर से गलती है। और किडनी का काम होता है, चूँकि हमारे जो भी वेस्टेज जो होते हैं उनको भी किडनी बाहर फेंकने का काम करती है, तो जो लाल मांस की जो गंदगी होती है उसे फिर डबल काम करना होता है। लाल मांस की जो गंदगी होती है वो उसको भी प्यूरीफाई करेगी, बाहर करेगी आपके ब्लड से, और जो आपके खुद की बॉडी की जो गंदगी है वो भी प्यूरीफाई करेगी, उसको भी बाहर करेगी। तो किडनी को डबल वर्क करना पड़ता है। ऐसे में किडनी पर बहुत दबाव पड़ता है और वो धीरे धीरे ख़राब होने लगती है।
और दोस्तों, हमारा चौथा पॉइंट है, वो है, चौथा रीज़न जो है किडनी ख़राब होने का, वो है बहुत ज़्यादा पेन किलर खाना। जब हम लोग छोटी छोटी बातों में छोटी छोटे दर्द में पेन किलर खाने लगते हैं और एंटीबायोटिक ज़्यादा खाते हैं तो इससे भी हमारी किडनी जो है वो धीरे धीरे ख़राब होने लगती है। और अक्सर ऐसा देखा गया है कि जैसे हम लोग डॉक्टर से दवा नहीं लेते हैं और ज़्यादातर मेडिकल स्टोर से गए और वहाँ से दवा ले ली तो वो मेडिकल स्टोर वाले वही हरे पत्ते वाली दवाइयाँ जो आपको देते रहते हैं, उससे भी प्रॉब्लम क्रिएट होती है। तो जो भी आप, जो भी कुछ लें, वो डॉक्टर की सलाह से ही दवाइयाँ खाएँ। बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक और पेन किलर भी आपकी किडनी को ख़राब कर देता है। और जब भी आपको कोई पेन किलर खाना हो तो आप उसे गूगल पर सर्च करके देखें कि वो आपकी किडनी के लिए नुकसानदायक तो नहीं है। तो आप इसको सर्च करके फिर उसके नुकसान पढ़ के तभी उस दवा को यूज़ करें। और पाँचवा पॉइंट है, आपको ढंग से अगर नींद नहीं आती है, यदि आप सो नहीं पा रहे हैं, अपने सोने में कमी कर रहे हैं या आप डेली तीन चार घंटे ही सो रहे हैं तो इससे भी आपकी किडनी पर बुरा प्रभाव पड़ता है। नींद ना पूरी होने पर हमारी बॉडी पार्ट जो होते हैं वो सही से काम नहीं करते हैं। इसकी वजह से भी आपकी किडनी पर बहुत असर पड़ता है, क्योंकि ब्लड प्रेशर हम लोगों का हाई रहता है जब हम लोग ढंग की नींद नहीं लेते हैं, तो ब्लड प्रेशर तेज़ होना ही किडनी को ख़राब करने जैसा होता है। और सिक्स पॉइंट है हम लोगों का कि ज़रूरत ज़रूरत से ज़्यादा कम पानी पीना। अगर आप बहुत कम पानी पी रहे हैं, पानी को इग्नोर कर रहे हैं, तो भी आपकी किडनी ठीक से वर्क नहीं करती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि किडनी को किडनी को सफाई करने के लिए, हमारे शरीर की गंदगी को साफ़ करने के लिए बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत पड़ती है। जैसे हम लोगों को अपने घर की गंदगी साफ़ करने के लिए हम लोगों को फ़र्श धोना होता है तो हम लोगों को ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है। अगर हम लोग कम पानी में धोते हैं तो गंदगी रह जाती है। ऐसे हमारी किडनी को भी ज़्यादा पानी की ज़रूरत है। अगर उसे पानी नहीं मिलता तो वो अपना फंक्शन ठीक से नहीं कर पाती है। तो लेकिन फंक्शन करना भी उसे ज़रूरी है, तो वो बहुत कम पानी में वो फंक्शन करती है, जिससे वो ख़राब होने लगती है, उस पर काफ़ी बर्डन पड़ता है उसकी नसों पर। तो इसलिए कहा जाता है कि ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीजिए, जो हम लोगों की जो भी किडनी की गंदगी है वो सब बाहर निकलेगी, सब बॉडी की जितनी भी गंदगी होगी बाहर निकलेगी। तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिया करिए आप लोग। और हमारा सेवन पॉइंट है फास्ट फ़ूड। जो लोग फास्ट फ़ूड ज़्यादा खाते हैं तो उनको भी किडनी ख़राब होने की समस्या बन सकती है, क्योंकि फास्ट फ़ूड में बहुत, फास्ट फ़ूड को प्रिजर्व करने के लिए बहुत सारे ऐसे सिंथेटिक केमिकल डाले जाते हैं उसमें, जिसमें शुगर भी ज़्यादा होता है, नमक भी ज़्यादा होता है और बहुत से नुकसानदायक केमिकल उसमें होते हैं, जिससे हमारी लीवर और किडनी पर बहुत बुरा असर पड़ता है। तो आप इसको खाइए, मैं ये नहीं कह रही कि आप बिल्कुल मत खाइए, लेकिन इसे थोड़ा कम कर दीजिए आप खाना। जो डेली खाते हैं, कभी-कभी मजबूरी में भी डेली लोगों को बाहर का खाना खाना पड़ता है, तो उसे आप कम करने की कोशिश कीजिए। दोस्तों अब एट पॉइंट है आपका डायबिटीज़। चार में से एक डायबिटीज़ पेशेंट की जो किडनी होती है वो ख़राब होती है, क्योंकि डायबिटिक पेशेंट में शुगर की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, जो एक्स्ट्रा शुगर हो जाती है उसे निकालने के लिए किडनी को बहुत ज़्यादा लोड पड़ता है, उसकी नसों पर बहुत ज़्यादा लोड पड़ता है। इसीलिए जब भी डायबिटिक रोगी की जब भी कोई जांच होती है तो उसमें उसके यूरिन में शुगर बहुत ज़्यादा पाई जाती है, जिसकी वजह से किडनी को बहुत ज़्यादा वर्कलोड बढ़ जाता है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जो भी डायबिटिक पेशेंट हों तो वो अपनी डायबिटीज़ को 200 के अंदर रखने की कोशिश करें। अगर इससे ज़्यादा डायबिटिक है तो प्लीज़ अपने डॉक्टर को कंसल्ट ज़रूर करें और उसे कम करने की कोशिश करें। चाहे आप आयुर्वेदिक दवा खा के उसे कम करें या एलोपैथिक दवा खा के कम करें, लेकिन बिल्कुल कम करने की कोशिश करिए, क्योंकि डायबिटिक रोगी जो होते हैं उनकी किडनी बहुत जल्दी ख़राब होने के चांसेस होते हैं। और सबसे लास्ट वाला पॉइंट है वो है हाई ब्लड प्रेशर। जिन लोगों को हाई ब्लड प्रेशर की शिकायत रहती है उन लोगों का भी जो किडनी होती है वो जल्दी ख़राब होने के चांसेस रहते हैं। अपना ब्लड प्रेशर बिल्कुल मेंटेन रखिए, उसे बहुत ज़्यादा हाई मत होने दीजिए और अपने खाने में नमक की मात्रा बिल्कुल कम रखिए, हल्का नमक खाइए। अगर सब्जी में नमक है तो उसे ऊपर से डालकर मत खाइए, क्योंकि जिनको हाई ब्लड प्रेशर होता है उनको हार्ट अटैक होने का भी ख़तरा होता है और किडनी भी ख़राब होने के पूरे चांसेस रहते हैं। क्योंकि जब हाई ब्लड प्रेशर बढ़ता है तो हमारे जो हार्ट तक नसें जो जाती हैं वो बिल्कुल बंद होने के चांसेस उनके हो जाते हैं। उनमें आगे जो ब्लड होता है वो आगे सर्कुलेशन उनका बहुत धीमा हो जाता है, उनको ऑब्स्टेकल होता है आगे ब्लड ले जाने में। तो इसलिए अपना हम जो ब्लड प्रेशर है वो बिल्कुल नॉर्मल रखिए, अपना कोशिश कीजिए बिल्कुल नॉर्मल रहे। और अगर आपके यूरिन में ज़्यादा झाग आ रहा है तो इसका मतलब होता है कि आपके शरीर से प्रोटीन ज़्यादा मात्रा में निकल रहा है। अगर आपको ऐसे कुछ सिम्टम्स दिखते हैं तो प्लीज़ आप लोग डॉक्टर से कंसल्ट करिए। तो ये थे हमारे नाइन पॉइंट्स जिससे पता चलता है कि हम लोगों की किडनी ख़राब हो सकती है। तो आप इन नाइन पॉइंट्स पर प्लीज़ ध्यान देना। आप अपने खाने पर, अपने खाने पर पूरी तरह से ध्यान दीजिए कि ये पॉइंट्स आप मतलब आपके अंदर वो पॉइंट्स पॉजिटिव ना बनने पाएँ। आप बिल्कुल इन पॉइंट्स को ध्यान रखिएगा। तो वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ अपनी राय कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Okay friends, bye bye.